मंत्य मंदल में इमाचर प्रदेश पेमेंट आफ इंकम टेक्स और सेल्वीज एंड लाउंचिस और स्टर्टन केटिगरीज ओर्डिनेस दूहजार बाइस को सभीकृति प्रदान की है आपको मालूम है कि पिछली केमेट मिटिंग में मत्यमंदल ने निया था कि जो विधायकों को मत्रियों को स्पीकर को उनको जो सेलरी मिलती है उसपर इंतरकेट दिया जाता है वह सरकार के द्वारा दिया जाता था और मंत्री मंत्री ने लिया था कि वो इंकम टेक्स है वो स्वेम सेवी लेने वाला विधायक मंत्री स्पीकर डिप्री स्पीकर अपने जेव से देगा आज उसके लिए अध्यादेश जो है वो उसको मंजूरी दी गई है जो मानिये राजय पाल जी द्वारा जो है वो प्रमलगेट किया जाएगा और आने वाले विधान सवसत्र में इसके स्थान पर जो है वो बिल लाया जाएगा और यह तौन पर्वभाब से लागू होगा मंति मंधन ने आज हिमाचा प्रदेश को ट्रांसपोर्ट कॉर्परेशन को 110 करोड का लॉन लेने के लिए जो है वो सरकार की गरंटी देने को मंजूरी प्रदान की है है मैं एक चांटी से यह लॉन है जो दो कि जब्स कम रिटार्मेंट ग्रेच्टी है और लीव एंटेश्मेंट प्रदी है जो पैंशनर्स हैं के रिटारिट लोग उसकी जो दाट्टों बनता है लाइबरिटी जो है उसको उसमाप करने के लिए जो है वोजे लॉन लेने के यह उनको पावर किया है ताकि लोगों को उनकी जो है वो डेस्ट कम रिटार्मेंट बैचुटी और लीव एंट कैश्मेंट के तैली के पैसा है वो दिया जा सके यह वो वेंपो से रिंड दिया जाएगा और इसकी गारंटी जो है वो प्रजेश सरकार द्वारा दी लिए बजट में इस्वार के मानिये मुक्षबंती जी ने सभी जो हमारे इलेक्टिट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं पंचायत के वाड मेंबर से लेकर के जिला परशत के अध्यक्ष तक और नगरपालिकाओं के मेंबर से लेकर के कॉर्पोशिंस के मेर तक उनके जो मांदे है उसमें ब्रहुतरी करने की घोशना की थी आज मंतिमंदर ने उसको सविक्रिति प्रदान कर दी है और ये बड़ा वा मांदे जो है वो अब दिया जाएगा अब जो है वो चेर्में दिलापरश्चत का मांदे है वो 15,000 होगा पहले 12,500 था वाइस चेर्में को अब ये दस जार रुपए मिलेगा पहले 8,000 था और दिलापरश्चत के मेंबर को ये 6,000 रुपए मिलेगा जो पहले 5,000 था वाइस चेर्में के चेर्में को 9,700 की जगा वाइस चेर्में को 6,500 पहले 5,000 था और मेंबर पंचाय समिती को 5,500 पहले था उसके स्थाम पर मिलेगा इसी प्रकार से पुर्धान ग्राम पंचायथ जो है अब 2500 मिलेंगे उनको पहले 1500 मिलता था उप्रधान को अब 3500 मिलेंगे जो पहले 3000 था और मेंबर जो है ग्राम पंचायत के उनको 600 प्रमत मिलेगा जो पहले 500 प्रमत आज मंत्री मंडल में श्रीमला की जो ड्वेलेमेंट प्लान है उसे अपनी सविक्रिती प्रदान कर दी है कि 1989 में कानून बना था लेकिन 1989 तक आज तक श्रीमला की ड्वेलेमेंट प्लान नहीं बनी थी इंटेरियम ड्वेलेमेंट प्लान की अधार पर ही काम होते रहे थे श्रीमाचा प्रदेश उचन्यायले और नेशनल बेन टिवनल के भी इस वारे में आधेश थे के ड्वेलेमेंट प्लान जल्दी बनाई जाए 41 साल बाद आज जो है वो श्रीमला ड्वेलेमेंट प्लान बन करके जंता को समर्थमित की गई है जिसकी डिटेल्स जो है वो आपको पहले भी बता दी रहे थी कि जब ड्राफ प्लान आया था उसके बाद जो है उसमें सुजेक्शन्स आये हैं स्तानुए ऐसे स्टुजेक्शन्स और और जेक्शन्स आये थे जिनका निप्तारा करने के बाद जो है आज अंतिम रूप देखर के यह प्लान जो है वो श्रीक्रत किया गया है से इसंगे साथ सवर्ण की जो है वो जो में प्लाण में व्यांटेउध पिदी 있지 परहाम पहले है और वो आज मंसे मंदल में है कि आधर जो है वह ग्वemy ब्लॉक नीरी में है है मंडी जिला में इसको जो है वो लिहरी व्लॉक से रटा करके गोहर ब्लॉक में जो है उडाला गया है शोलन जिला के जैनगर में प्रदान की है इसी प्रदार से जो है वो शिमला जिला के चोबार क्षित्र के अंत्रगत बलगार में जो है वो पब्लिक वर्ट डिपार्टमेंट का एक सेक्शन खोलने को भी मजूरी प्रदान की है मंत्री मंदल ने जो है वो नियमों में छूट देते हुए पांच कनाल से कम जिनके पास जो है वो जमीन है उनको भी ट्रेक्टर ख्रिदने के लिए जो है वो सेंट्रली स्पॉंसर सब्मिशन जो है अग्रिकलिचर डिवार्टमेंट का उसमें जो है वो छूट प्रदान की है अभी तक जो है वो यह सब्सुदारी चीज जो है वो ड्रेक्टर सिर्फ वही ख्रिद सकते थे जिनके पास कम से कम पांच कनाल जमीन हो अब इसमें छूट प्रदान की है जिसके पास 5 कनाल जमीनी है उसे कम है वो भी ख्रिद सकेगा अब भी मंतिमंदल में फिर जलशक्ती विभाग का जो है वो एक सेक्षन हट्रण में थोड़ा है जो जलशक्ती सब्विजन बगई जो के अंत्रगत आता है और इसी प्रकार से जो है वो जलशक् भागउज बिलासवाग सेत्र में जो है वो यह जो होड़ने को मदूरी बतान की है इसी प्रकार से जलशक्ती विभाग का एक सेक्षन बल रोपा में जो चोहार वैली में है जो पद्धर जलशक्ती मंत्री मंदल ने एक पद इंस्टेक्टर फूड विवरेजी सर्विस एसिस्टेंट फूड एंड विवरेजी एसिस्टेंट पल्न में एक पर इस्ट्रॉक्टर पापा जो है वो आए टी ऐस सुनी में एक पधर क्लोने क्या इलेक्ट्रोनीक्स का इंस्ट्रॉक्तर का गवरेजी एविमिन बिलासपूर में और एव पद इसट्रॉक्तर इंफरमेशन टेक्नोलोजी गाउ जो है वो आई टी आई सुन्नी में जो है वो स्रीज़ करने को भी मुझूरी प्रतान की है वहाँ पर एक प्राइमरी स्कूर्प खोलने को मुझूरी प्रतान की है अधिनाया प्राइमरी हेलफ सेंटर वांतल ज्राम पंचयत D ड्रोड मंडि जिला में जो है वह इसको खोलने को प्रदान की है साथ तीर पद्जो चैनल है यदर लेकर हैं निभन्त संटर को मंत्री मंदल ने चम्बा में पंडित जोहरलाल नहरू गौवर्मेट मेडिकल कॉलिज और होस्पिटल चम्बा में 200 बेडिट होस्पिटल के निर्मान के लिए वहां पर जो कुवाने स्ट्रक्चर बने हुए थे वाइड लाइफ विभाग के उनको टेमरिश करने को सब्सक्रान की है ताकि वहां पर यह ऑस्पिटल जोह बनाया जा सके है मंत्रि मंदल में जो है वो डॉक्टर राजेंदर प्रसाद मेडिकल कॉलिज टांडा में जो है वो बीएस्सी पेरा मेडिकल टेक्नोलोजी में जो है वो जो ट्रीए डिगरी कोर्ष होता है उसमें अभी तक 26 पदर जो है वो सीट्सी लेकिन अब उनको बढ़ा करके चाववन सीट्स त्रिप्टिफोर सीट्स जो है वो कर दिया है ताकि अधिक से अधिक जो है वो पैरा मेडिकल जो है जिनकी रिक्वाइर्मेंट सारीय प्रदे कि राजगडए सिरमौश दिला में है वहां पर जो है कि राजीम गांदी गवर्न्मेंट टाइरबैदिक पोस्ट ग्रेजुएट कॉरिज को प्रोला के जो विद्यार्थी है कीजी करने वाले वहां पर कर रहे हैं उनके स्टाइफंड में 8000 रुपया की बढ़ोत्री की है मंत्री मंदाल में रहनुकाजी विधान समक्षेत्र में जो है वो कंडो बायला में जो तदाव तसीर में आपड़ता है एक आयर्वेदिक हेल्ट सेंटर खोलने को भी मंजूरी प्रदान की है जिसमें तीन पॉदर डिफरेंट के टेग्रीज के भरने को भी मंजूरी प्रदान की लिए मंत्री मंदल ने जो है वो एक्स पोस्ट हेक्टो अप्रोवल दी है तो पहले इसकी घोषना हो चुकी थी काम भी शुरू हो चुका था जो हमारे किम्केर के कार्ड बनते हैं मुख्या मंत्री किम्केर योजना के अंतरगत वो एक साल के लिए बनते थे अब तीन साल के लिए बनेंगे और प्रिमियम उसका जो पहले एक हजार था या कुछ केटेगरी के लिए 365 रुपैंट था वो उतना ही रहेगा लेकिन कार्ड जो है अ पर जो मुझे कहना था यह आपको कुछना हो तुम दिशित करना पड़ता है अधुवरा यह पिनेस हो गया यह प्लापने कानुन है और इस पानुन होता है एक सब्सक्राइब वह पास थासवा में ज़िए जब तता बिधान सवागा सचनल ना उन्टिन विप्टेट अपने किया जाता है आज कोई पर कोई चर्चा नहीं ही आज प्राइमिस्टर की वीजी थी उसमें कोई चर्चा हुई होगी उसके बाद एच्छे आएगी अबी तक कोई पर आज कोई चर्चा नहीं हुई है थांकिया अध्युद्ट पर आती है गोशना की गई है वह जैसे जैसे जिसकी रिक्वाइर्मेंट होती है के विद्ट याने की वह पर आजाते हैं पर आजाएं तो फिक है जी अन्यावाद